Those who do not live in the single way cannot be free in either activity or quietude, in assertion or denial. So जो uh, मुझे इसका मीनिंग लगता है वो ये कि जब तक हम उस ट्रूथ में नहीं जीते तब तक हम चाहे कुछ भी कर लें, एक्टिविटी, क्वाइट्यूड, कुछ भी अचीव करने की कोशिश कर लें, कुछ भी होल्ड कर लें, चाहे वो हम डिनाई कर रहे हैं या एजर्ट कर रहे हैं, जहाँ पर सेंस ऑफ कंट्रोल है वहाँ पर हम फ्री नहीं रह सकते। तो यहाँ पर ट्रूथ में जीने की बात हो रही है, उस साउंड ऑफ साइलेंस जैसे जीती है वैसे जीने की बात हो रही है। तो ट्रूथ में जिए at the level of understanding. एक तो होते हैं थॉट्स इस दुनिया से रिलेटेड, ठीक है, उसकी बात नहीं हो रही। ट्रूथ में जीने का मतलब thought of the truth, thought of oneness plus experience of oneness, जो हमें कॉन्शियसनेस अपने होने का एक्सपीरियंस है, साउंड ऑफ साइलेंस का एक्सपीरियंस है, तो उसकी अंडरस्टैंडिंग प्लस उसका एक्सपीरियंस, उसमें जीने की बात हो रही है। तो जब तक हम उसमें नहीं जीते तब तक चाहे हम कुछ भी करते रहें, वहाँ पर एंडलेस बॉन्डेज है, थकान है, कॉन्फ्लिक्ट है राइट।
और सफरिंग है, राइट? इनफैक्ट सफरिंग की यही डेफिनेशन है, क्योंकि सफरिंग का मतलब क्या है, जहाँ पर भी दो है वहाँ पर सफरिंग है। और कब होते हैं दो? एक हम जब जाग रहे होते हैं तब दो होते हैं, या सपने में दो होते हैं, गहरी नींद में कोई दो नहीं होते हैं ना, वहाँ एक भी नहीं होता है, तो वहाँ पे कोई सफरिंग भी नहीं होती है। इसीलिए हमको अपनी जो नींद है उससे इतना ज़्यादा प्यार है। तो यहाँ पे जो कहा जा रहा है वो है those who do not live in the single way can not be free in either activity और क्वाइट्यूड, इन एजर्शन और डिनाइल। बहुत अच्छी बात यहाँ पे कही जा रही है। वो ये कहा जा रहा है कि जो एक में नहीं रहते हैं, एक रास्ता, एक रास्ता मतलब बिल्कुल सीधा रास्ता, वहां पे कोई कंफ्यूजन नहीं है। आप इमेजिन करो आप कहीं पे गए हो और वहां पर बहुत सारे रास्ते हैं, तो क्या होगा, वहां पे कंफ्यूजन होगा। कंफ्यूजन होगा तो डर भी होगा कि कहीं मैं गलत रास्ते पे ना चली जाऊं। एक सही रास्ता होगा जो अभी सही लगेगा, बाद में गलत हो जाएगा। तो जहां पर सिंगल वे है यानी चॉइसलेस है, तो जब तक आपकी जो अंडरस्टैंडिंग है वो चॉइसलेस नहीं हो जाती है तब तक आप शांत कैसे रह सकते हो, तब तक आप पीसफुल कैसे रह सकते हो। Those who do not live in the single way. अब कहां सिंगल है और कहां डबल है? thought के लेवल पे डबल है, ये जो वर्ल्ड है इस लेवल पे डबल है। डबल क्या है, बल्कि मल्टीट्यूड है, इन्फिनिट है। थॉट्स भी इन्फिनिट है, फीलिंग्स इन्फिनिट है, इमोशंस इन्फिनिट है, और लोग यही जीते हैं। या फिर और एक और नया thought क्रिएट हो जाता है बहुत लोगों के माइंड में, thought ऑफ द ट्रूथ।
Thought of the way, thought of God, thought of ये, thought ऑफ वो, वो भी सब क्या है? थॉट्स है। तो वो सब कहाँ जी रहे हैं? दो में जी रहे हैं। और वहां पर अनलिमिटेड कॉन्फ्लिक्ट है, अंदर भी और बाहर भी। ऐसी इस दुनिया की हालत है। अपने अंदर झांक के देख लो, आपको नजर आ जाएगा कितना कॉन्फ्लिक्ट है। बाहर देख लो दुनिया में, आपको समझ आ जाएगा कितना कॉन्फ्लिक्ट है। तो ये कोई पेप टॉक नहीं है, ये फैक्ट है, ये रियलिटी है कि जो एक में नहीं जीता है वो एंडलेस कॉन्फ्लिक्ट में जीता है। क्यों? क्योंकि चॉइस आ गई, और चॉइस आते ही प्रेशर क्रिएट होता है माइंड के ऊपर कि अब करूं या ना करूं, करने के क्या प्लस माइनस है, नहीं करने के क्या प्लस माइनस है। सिंगल वे में कोई चॉइस नहीं है। अब सिंगल वे में कौन जी सकता है? जिसको सिंगल वे का एक्सपीरियंस भी हो और अंडरस्टैंडिंग भी हो और उसकी उसके लिए इंपॉर्टेंस भी हो, उसमें इतनी इंटेलिजेंस हो कि वो समझ पा रहा हो कि जैसे सब जीते हैं उस तरह से जीने में क्या प्रॉब्लम है और सिंगल वे में जीने में क्या होता है। इनफैक्ट मजे की बात क्या है कि सिंगल वे में जीने का एक्चुअल में मतलब क्या है कि आप ही सिंगल वे हो, you are the way, you are not different from the way. Because अगर आपको ये गलतफहमी है ना कि मैं सिंगल वे में जीऊंगा, तब भी दो क्रिएट हो गए हैं, तब भी कॉन्फ्लिक्ट है। बहुत लोगों को ये इल्यूजन हो जाती है कि I am living in the single way, that I is still there. If you are the way, then you are actually living in the single way, then there is no separate you. फिर आप एक्चुअल में फ्री हो, क्योंकि अब करने को कुछ नहीं रह गया है। As far as your being is concerned. ऊपर ऊपर लेवल पे जो एक्शंस चल रहे हैं वो अलग है, उस लेवल पे तो कॉन्फ्लिक्ट चलता रहता है, बट योर बीइंग, जो आप हो, उस लेवल पे कोई चॉइस नहीं है। जो हो जैसे हो सो हो। तो इसका मतलब आप कहां जी रहे हो अपनी अंडरस्टैंडिंग के लेवल पे? In the single way, as the single way. In fact in the single way से बेटर है as the way, because you can not live in the single way.
As
You मतलब क्या? आपका thought या सेंसेशन, उस लेवल पे आप सिंगल वे में नहीं जी सकते हो। But if you are the single way और आपको ये समझ आ गया है, तो अब आपकी अंडरस्टैंडिंग वहां पे स्टेबल हो गई है। Now you don't even want to live in the single way, you don't want to live in the sound of silence because you are the sound of silence. जब तक नहीं समझ आया तब तक ऐसा लगता है साउंड ऑफ साइलेंस का एक्सपीरियंस पता नहीं क्या है। समझ आ गया ना, अब उससे भी अटैचमेंट खत्म हो जाता है। अटैचमेंट का मतलब क्या है? दो है अभी भी। बहुत लोगों को क्या होता है, इस दुनिया से अटैचमेंट छूट जाता है, साउंड ऑफ साइलेंस से अटैचमेंट हो जाता है, या उससे रिलेटेड जो थॉट्स हैं उसमें अटैचमेंट हो जाता है।
या अपने किसी परस्यूट में लग जाते हैं, so called understanding of the truth. What is to be understood? It is there as it is. If you are that, the topic is closed, it's finished. Nothing more has to be done over there. फिर जो करने को रह जाता है इस दुनिया में करने को रह जाता है, और इस दुनिया में करने को क्या क्या है, बहुत कुछ है, करते रहो मरते दम तक, तब भी सब कुछ नहीं कर पाओगे। मान लो इस प्लानट पे जो भी कुछ है करने लायक वो सब आपने कर भी लिया, तो और कितने सारे प्लैनेट्स हैं, कितने कितने तरह की, कहाँ कहाँ पे क्या क्या लाइफ है, पता ही नहीं है। तो सब कुछ तो कोई कर ही नहीं सकता एक इंस्ट्रूमेंट के थ्रू। लिमिटेड टाइम, एक लिमिटेड स्पेस में आप ऑपरेट कर रहे हो, तो जो नॉलेज होगी, एक्सपीरियंस होगा, वो भी लिमिटेड ही होगा। सो यहाँ पे ये कहा जा रहा है कि those who do not live in the single way can not be free in either activity और क्वाइट्यूड, कि जो एक में नहीं जीता है वो चाहे कुछ भी कर ले, any kind of activity for that matter, चाहे आप कुछ ऐसा करो जो आपको अच्छा लगता है तो भी फंसोगे, और नहीं लगता है तब तो फंसे ही फंसे। दोस्ती में भी फंसोगे, दुश्मनी में भी फंसोगे, तो हर तरफ से फंसोगे। इसमें यह कहा जा रहा है कि आप चाहे कुछ भी कर लो, आप फंस जाओगे। दूसरी तरफ से किस ऑपोजिट की बात करी जा रही है, लोग क्या समझेंगे, अच्छा कुछ भी कर लो तो फंसोगे, इसका मतलब कुछ मत करो, क्वाइट्यूड, सब छोड़ दो और जा करके शांति से बैठ जाओ, वहां भी फंस जाओगे। ये कहा जा रहा है कि अगर सिंगल वे को आप अभी तक नहीं समझ पाए हो, if you are not the single way, मैं इसको थोड़ा सा चेंज कर रहा हूं, those who do not live in the single way, इसको मैंने क्या बना दिया, those who are not the single way, क्योंकि even those who live in the single way are in conflict. If you are the way, तो आप करने को एक्चुअल में कुछ नहीं रह गया। Now there is no choice whatsoever it is, now you are as choiceless as the truth. Truth की ब्यूटी यही है, इट नेवर चूजेस एनीथिंग, सही और गलत, अच्छा बुरा, वो इस सब चक्रों में नहीं पड़ता है। तो क्या कहा जा रहा है, आप चाहे कुछ भी कर लो, कुछ भी पकड़ लो, कुछ भी छोड़ दो, एजर्जन, डिनायल, चाहे आप एजर्ट करो कि हाँ ये ऐसा ही है, कुछ बिलीव करो, कुछ बिलीव ना करो, कुछ भी पकड़ लो, कुछ भी छोड़ दो, कुछ भी पालो, किसी से भी पीछे छुड़ा लो, बच नहीं पाओगे एंड में, अगर आप सिंगल वे नहीं हो तो।
Deny the reality of things and you miss their reality. Assert the emptiness of things and you miss their reality. इसमें दो बातें कही जा रही हैं कि या तो आप हर चीज़ की रियलिटी को डिनाई कर रहे हो या फिर उसकी एम्प्टीनेस को एजर्ट कर रहे हो कि ये कुछ नहीं है, इसमें कुछ नहीं पड़ा, ये बेकार है। दोनों ही केसेस में जो उसके बियॉन्ड है, जो उन दोनों का बेस है, उस एम्प्टीनेस में भी है और थिंग्स में भी है, वो दोनों की रियलिटी है, वो दोनों में है। तो दोनों ही केसेस में आप रियलिटी को मिस कर गए, आप ट्रूथ को मिस कर गए। ये कह सकते हैं कि आप ऊपर ऊपर घूम रहे हो, चीज़ों को रिजेक्ट कर रहे हो या एजर्ट कर रहे हो, बट जो है उन दोनों का ग्राउंड जो आप हो, उसी को मिस कर गए।
देखो होता क्या है, basically it is a scientific fact that something can not come out of nothing. कुछ भी अगर है तो इसका मतलब उसका कोई ना कोई सोर्स है। तो चाहे साइंटिस्ट हो बाहर की दुनिया का या अंदर की दुनिया का कोई साइंटिस्ट हो, यानी कौन जो मेडिटेशन करते हैं, बहुत डीपली इंक्वायर करते हैं, दोनों ही एक जगह पे जाकर के फंस जाते हैं। वो क्या है, जो उनकी इंस्ट्रूमेंट की लिमिटेशन है। इंस्ट्रूमेंट एक पॉइंट के बियॉन्ड नहीं देख सकता, तो वो कहाँ जाकर के अटक जाएंगे, स्पेस में जाकर के स्टक हो जाएंगे, नथिंगनेस में जाकर के स्टक हो जाएंगे। साइंस की भी यही प्रॉब्लम है और अंदर की जो साइंस है उसकी भी यही प्रॉब्लम है। You keep meditating on something, अपने ध्यान को सब जगह से हटा करके एक जगह पर ले आओ। मान लो अपनी ये जो फिंगर है इसकी टिप पे ले आओ और आपका कई घंटों तक ध्यान यहीं पर है, तो क्या होगा, धीरे धीरे यहाँ पर एनर्जी वाइब्रेट होने लग जाएगी, धीरे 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 आप देखोगे ये चीज़ फ्लक्चुएट होने लग जाएगी। बाहर से देखने में सब कुछ स्टिल लगेगा, लेकिन अंदर से वहां पे एनर्जी बढ़ती चली जाएगी और थोड़ी देर में आप देखोगे सब कुछ खाली है, कुछ भी नहीं है। तो आप क्या देखोगे, जो पास्ट में सबने देखा या कोई भी मेडिटेटर जिसने एक्चुअल में डीपली मेडिटेशन किया है वो देखता है कि कुछ भी नहीं है, सब खाली है। वही जो बात साइंस कहती है, एवरीथिंग इज एनर्जी है, तो ये भी एनर्जी देखने में मैटर लग रहा है ना। तो आप अगर बहुत ज्यादा मेडिटेशन करोगे तो आप ये भी देख लोगे कि ये एनर्जी जो सॉलिड दिख रही है ये सॉलिड नहीं है, ये इन अ फ्लक्स है, ये वाइब्रेट कर रही है और उस वाइब्रेशन के आर पार भी आप देख सकते हो। मतलब आपको वहां पे कुछ भी सॉलिड नजर नहीं आएगा। यही साइंस करेगी, एक पॉइंट तक जाकर के देखेगी, उसके बियॉन्ड देखेगी तो वहां पे नथिंगनेस में जाकर के स्टक हो जाएगी। फिर उस नथिंगनेस में कुछ दिखेगा, फिर उनको लगेगा अच्छा ये सबसे छोटा है, फिर उसको देखेंगे, उसको भी ब्रेक डाउन करेंगे, फिर उसमें स्पेस पे जाकर के अटक जाएंगे, फिर आगे और बढ़ेंगे। तो ये स्मॉलेस्ट पार्टिकल कभी खत्म होगा ही नहीं। आप चाहे स्मॉलेस्ट पे चले जाओ चाहे बिगेस्ट पे चले जाओ, खत्म होने ही नहीं वाला है, क्योंकि इन्फिनिट में से आया ना, तो उसका नेचर ही इन्फिनिट है। It is not finite.
दोनों तरफ से इन्फिनिटी है। तो जो मेडिटेशन करते हैं अंदर की दुनिया में या बाहर की दुनिया में, जो साइंटिस्ट होते हैं, वो दोनों एक ही पॉइंट पर जाकर के स्टक होते हैं, विच इज एम्प्टीनेस, जहां पर कुछ नहीं होता है। मानो बहुत मेडिटेशन किया, ये किया, वो किया, तो फिर क्या हुआ कि कुछ देर बाद पहले देखा कुछ भी नहीं है, ये सब जो सॉलिड लग रहा है सब इन अ फ्लक्स है, सब एनर्जी है जो वाइब्रेट कर रहा है, इसको भी आपने एक्सपीरियंस कर लिया। उसके बियॉन्ड देखा फिर एक खालीपन है, फिर और आगे देखा डार्कनेस है, फिर और आगे देखा लाइट है, फिर और आगे देखा फिर डार्कनेस है। अब उसमें जाके स्टक हो गए। पहले देखा साउंड है, फिर देखा साइलेंस है, फिर देखा अच्छा और सटल साउंड है, फिर देखा साइलेंस है, फिर देखा साउंड है। और जब मैं यहाँ पे साइलेंस की बात कर रहा हूँ, I am talking about the absence of sound. जब मैं डार्कनेस की बात कर रहा हूँ, I am talking about the absence of light, जिसको लोग डार्कनेस बोलते हैं। लाइट तो कभी एब्सेंट होती नहीं है, साउंड कभी एब्सेंट होती नहीं है, तो साइलेंस का सवाल ही नहीं उठता। तो जिसको साइलेंस समझ रहे हैं वो एक इल्यूजन है, जिसको डार्कनेस समझ रहे हैं वो एक इल्यूजन है, और वो खुश हो रहे हैं डार्कनेस से लाइट की तरफ जा करके, या साउंड से साइलेंस की तरफ जाते हैं, बड़े खुश हो जाते हैं, बड़ा अच्छा लग रहा है, यहां पर तो कुछ भी नहीं है। कुछ भी नहीं कैसे हो सकता है? कुछ ऐसा है जो हमेशा होता है, बट उसके बारे में उनको पता ही नहीं है, उसको मिस कर जाते हैं। 20 साल तक, 30 साल तक, 40 साल तक मेडिटेशन कर रहे हैं, बैठे हैं, तो उनको तरह तरह के एक्सपीरियंसेस हुए बॉडी के लेवल पे, माइंड के लेवल पे, जो सब हो यहीं रहे हैं, अंदर ही सब कुछ आपको दिख रहा है ब्रेन के लेवल पे।
सपने में भी तो यही होता है।
जैसे सपने आपकी ब्रेन में प्ले होते हैं, आपको लगता है मैं यहाँ पहुंच गया, वहां पहुंच गया, आप वहीं होते हो, आप कहीं नहीं होते हो। ऐसा नहीं कि बॉडी उड़ करके कहीं चली गई थी या आप कहीं उड़ करके चले गए थे, व्हाट एवर। बट ठीक है, इमेजिनेशन है अपने अपने लोगों की, और वो उनको सच मान लेते हैं क्योंकि क्वेश्चन नहीं करते हैं ना, अंदर से खाली है, इसलिए कुछ भी पकड़ने के लिए चाहिए जहां से उनकी ईगो को अच्छा लगे।
हम्म।
अच्छा किसमें लगता है? मेरे पास में पहले कम थे एक्सपीरियंसेस अंदर की दुनिया के, अब और बढ़ गए, अब मुझे ये भी एक्सपीरियंस हो गया, अब मुझे वो भी हो गया, तो उनको बड़ा अच्छा लग रहा है इन एक्सपीरियंसेस को पकड़ने में। जो रियल क्वेश्चनिंग माइंड होता है वो कुछ पकड़ता नहीं है, उल्टा छोड़ देता है सब कुछ। क्वेश्चनिंग की यही ब्यूटी है, वहां पे चीजें छूटती है, पकड़ा नहीं जाता है। ये जो पकड़ने का खेल है ये चलता है बिल्कुल ही रूडिमेंट्री माइंड में। जो अंदर से खाली होते हैं वो बस पकड़ते रहते हैं, भरते रहते हैं अपने आप को। तो इसमें ये कहा जा रहा है कि if you assert the emptiness of things, ये सच है कि ये सब एम्प्टी है। साइंटिफिक इंस्ट्रूमेंट से देखो चाहे मेडिटेशन करके देखो, आप एम्प्टीनेस तक पहुंच जाओगे, सच है। लेकिन ये भी सच है कि this emptiness is full of something, वहां तक लोग नहीं पहुंच पाते। मेरे को ऐसे बहुत लोग मिले हैं जिन्होंने 20 साल से 30 साल से किस किस तरह की मेडिटेशन करी है, किस किस तरह का क्या क्या किया है, but they have got no clue about the sound of silence.
वो कहाँ तक गए हैं? मैक्सिमम, या तो एक्सपीरियंसेस में उलझ के रह गए। उनसे बोला एक्सपीरियंसेस में क्या है, वो तो आते जाते रहते हैं।
आएगा जाएगा।
बल्कि आपसे ज़्यादा एक्सपीरियंस तो उन लोगों को है जो पूरी दुनिया में ट्रैवल करते हैं और पता नहीं क्या क्या देखते हैं, क्या क्या करते हैं।
हम्म।
तो एक्सपीरियंस में कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, बल्कि ऐसे बहुत एक्सपीरियंसेस हैं जो आपको पता ही नहीं है कि इस दुनिया में है, क्योंकि आप कन्फाइंड हो अपने छोटी मोटी सोच में।
इनर इमेजिनेशन।
उसके बाहर बहुत एक्सपीरियंसेस हैं, बहुत तरह तरह के एक्सपीरियंसेस हैं, आपको पता ही नहीं है।
हम्म।
आपने तो बहुत रेस्ट्रिक्ट किया हुआ है अपने आप को। एक्सपीरियंसेस सारे इनर होते हैं, आउटर क्या होता है? आउटर कोई एक्सपीरियंस होता ही नहीं है। यहाँ जो है उसका एक्सपीरियंस थोड़ी होता है, सब कुछ इनर ही होता है। तो हो उनको भी इनर रहा है, और जो और लोग हैं सो कॉल्ड जो मेडिटेशन नहीं करते उनको भी इनर एक्सपीरियंस हो रहा है। फर्क कुछ भी नहीं है। अब वो कहाँ पे अटके हुए हैं? या तो उन्होंने उन एक्सपीरियंसेस को पकड़ लिया है, तो एक्चुअल में वो एम्प्टीनेस तक भी नहीं पहुँचे, वो तो अभी बहुत ही बेसिक लेवल पे हैं, एक्सपीरियंसेस की बातें करते हैं। अब सवाल ये उठता है कि कुछ लोग होते हैं जो उन एक्सपीरियंसेस को क्वेश्चन करते हैं और वो उसको भी छोड़ करके और आगे निकल जाते हैं। कहां पे? Beyond experience, nothingness, emptiness. Buddhism में बहुत बात करी जाती है एम्प्टीनेस की। तो वो उस एम्प्टीनेस को पकड़ लेते हैं और उसको रिपीट करने की कोशिश करते हैं, जबकि जब एक्चुअल में कुछ नहीं होता है तो वो बिल्कुल गहरी नींद के जैसा होता है, उसका तो एक्सपीरियंस ही कुछ नहीं होता है।
उसमें कह भी नहीं सकते कि एम्प्टीनेस है।
<laughs> एम्प्टीनेस जब एक्चुअल में होती है तो वहां पे कुछ भी नहीं होता है, ना उसका कोई thought होता है, ना एक्सपीरियंस होता है, ना उसके बारे में आप कुछ कह सकते हो। बट जिसकी वो लोग बात करते हैं, that absence of thought, that is actually the presence of thought, वो उसी में अटके हुए हैं,
एक्सपीरियंस मतलब एक्सपीरियंसर है जो बोल रहा है उस एक्सपीरियंस के बारे में।
राइट right? वहां पर वो जा करके ये बोल रहा है, मेडिटेशन में थोड़ी देर बाद एक काम स्टेट आती है जिस स्टेट में सब कुछ रिलैक्स हो जाता है, बॉडी, माइंड, ब्रेन। तब उसको कुछ ऐसा एक्सपीरियंस होता है, कुछ सेकंड के लिए एक लिबरेटिंग फीलिंग मिलती है, एक फ्रीडम को वो एक्सपीरियंस करता है, जैसा हम गहरी नींद में करते हैं।
हम्म। हम्म।
तो उस फ्रीडम को उसने एक्सपीरियंस किया कुछ सेकंड के लिए, जैसे ही एक्सपीरियंस किया उसने रजिस्टर किया, अब thought बीच में आ गया है। Now that person is saying it within, और उसको पता ही नहीं है कि वो क्या बोल रहा है, क्योंकि उसको ये नहीं पता कि सोचना मतलब बोलना।
हम्म।
अब वो अपने आप को बोल रहा है कि कितना बढ़िया एक्सपीरियंस हो रहा है, अरे यहां पर तो कुछ भी नहीं है। This is the ultimate experience, the experience of the emptiness.
हम्म।
उसको ये नहीं पता ये एम्प्टी नहीं है, it is full of thought, और ये थोड़ी देर में जाएगा, फिर आप इरिटेट हो गए, फ्रस्ट्रेट हो गए, फिर आप वापस इसको रिपीट करने की कोशिश करोगे, तो वो इसके बियॉन्ड नहीं जा पाते।
हम्म। अचीव करोगे आप। हम्म।
ये मैं बात कर रहा हूँ एडवांस्ड सो कॉल्ड जो एडवांस्ड मेडिटेटर्स होते हैं, वो इस पॉइंट पे जाके अटक जाते हैं।
जो बेसिक लेवल के इमेच्योर मेडिटेटर्स होते हैं वो एक्सपीरियंसेस में अटक जाते हैं, उससे थोड़े ऊपर वाले एम्प्टीनेस में अटक जाते हैं, और जो इस सबसे अलग हैं वो बियॉन्ड एक्सपीरियंस है एंड एम्प्टीनेस है। That is neither sound nor silence, neither thought nor absence of thought, but the underlying reality of everything. तो ये कहा जा रहा है कि अगर आपने एम्प्टीनेस को ज़्यादा इंपॉर्टेंस दे दी तो आप वहीं पे जाकर के अटक जाओगे। एम्प्टीनेस के भी आगे जाओ, एम्प्टीनेस पे जाकर के स्टक मत हो जाओ। जैसे आपने चीज़ों को छोड़ा, एक्सपीरियंसेस को छोड़ा, तभी एम्प्टीनेस तक पहुंचे, ऐसे ही एम्प्टीनेस को छोड़ दो और आगे देखो क्या है। तो जो इन सारी फॉर्म्स का जो सब्सटेंस है, जो मटेरियल कॉज है, जो फॉर्मलेस है, उसको आप एक्सपीरियंस कर सकते हो। यानी जब सब कुछ छूट जाता है, कोई इतना इंटेलिजेंट है, उसने कहा ये तो एक्सपीरियंसेस आते जाते रहते हैं, छोड़ देते हैं। अच्छा ये जो एब्सेंस ऑफ एक्सपीरियंस है ना, ये आता जाता नहीं है, बट वो इतना नहीं देख पा रहे, ये भी आता जाता है, तो वो इसमें जाकर के स्टक हो जाते हैं। और अभी हम यहाँ पर बैठ करके हंस रहे हैं, इस बारे में बात कर रहे हैं, बट इमेजिन करो एक ऐसे इंसान के बारे में जिसने अपनी पूरी लाइफ लगा दी इस स्टेट में, उसकी क्या हालत होगी। अब अगर उसको ये बात कही जाएगी या उसने मेरी ये वीडियो देखी तो वो एक्सेप्ट ही नहीं कर सकता इस बात को कि मैंने अपनी लाइफ के पचास साल खराब कर दिए, क्योंकि इन दो स्टेट्स के अलावा उसको और कुछ पता ही नहीं है। या तो उसके पास में वर्ड्स हैं जो इधर उधर से कहीं से पढ़े हैं, रट लिए हैं और बोल रहा है, या फिर उसके पास में एब्सेंस ऑफ वर्ड्स है। इन दोनों के अलावा उससे पूछो और क्या है, do you know about something else? नहीं। तो यहां पर यह कहा जा रहा है कि एम्प्टीनेस में जाकर के मत अटको, देखो एम्प्टीनेस में क्या है, तो हो सकता है आपको नजर आएगा कि nothingness is an illusion.
The more you talk and think about it, the further you wander from the truth. So cease attachment to talking and thinking, and there is nothing you will not be able to know. So basically, the ideas of truth is not the truth. Basically, इसके बारे में, इसके कॉन्सेप्ट्स के बारे में, ट्रूथ के जो भी इमेजिन्ड कॉन्सेप्ट्स हैं उसके बारे में चाहे हम कितनी भी बात कर लें, वहाँ हम घूमते ही रहेंगे हमेशा। तो इसमें ये लिखा है कि चुप हो जाओ, सिर्फ बाहर से नहीं, अंदर से भी। बेसिकली जो साइलेंस है, साइलेंस के भी आगे जैसे हमने देखा कि जब हम कुछ पकड़ नहीं रहे होते, क्योंकि माइंड के लेवल पे when we are talking and thinking, तो वो टॉकिंग एंड thinking में हम क्या कर रहे हैं, हम कुछ पकड़ ही तो रहे हैं। तो अगर वो कॉन्सेप्ट्स के दायरे में है वो ट्रूथ, चाहे उसके बारे में कितनी भी बात कर लो, वो आपको समझ में नहीं आएगा, बिकॉज वो तो आप हो ना, वो तो बातों से परे है एक तरीके से हम ये कह सकते हैं, उसमें बातों की ज़रूरत नहीं है, उसमें thought की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि वो sound of silence is not coming from thought. Sound of silence का जो एक्सपीरियंस है वो तो है ना, फिर चाहे कितने भी थॉट्स आए, कितने भी थॉट्स आए, हम कितनी भी बातें कर लें, वो तो यहीं का यहीं है, वहीं का वहीं है, हमेशा है। सो इसमें ये कहा जा रहा है कि चुप हो जाओ, मतलब जितने भी कॉन्सेप्ट्स हैं आपके उनको छोड़ो और फिर देखो।
उसको छोड़ना पॉसिबल नहीं है, क्योंकि जो भी अंदर फीडेड है, जो भी हम अपने आप को बोलते हैं, सोचते हैं, वो सब किसके बेस पे चलता है? इन्फॉर्मेशन के बेस पे। तो इन्फॉर्मेशन तो अंदर फीडेड है, जब तक इन्फॉर्मेशन फीडेड है तो बोलना चलता रहेगा। तो यहाँ पर ये कहा जा रहा है कि एक बार जो ट्रूथ है या फिर एक बार जो रियलिटी है उसको एज इट इज देखो, और जब आप बिना कुछ बोले उसको देखते हो तो बोलती बंद हो जाती है, क्योंकि आपको ये समझ आ जाता है कि मैं इसके बारे में कुछ जानता ही नहीं हूं और जान ही नहीं सकता, तब एक्चुअल में बोलती बंद होती है। और अगर आपको ये गलतफहमी हो जाती है कि मैंने इसको एक्सपीरियंस कर लिया है, तो अभी आपको कुछ समझ नहीं आया है, क्योंकि आपने एक्चुअल में एक्सपीरियंस नहीं किया है।
फिर फंस गए,
क्या आपने साउंड ऑफ साइलेंस का जो एक्चुअल नेचर है उसको एक्सपीरियंस किया है, या उसके एक छोटे से एस्पेक्ट को जितना कि आपका इंस्ट्रूमेंट पकड़ सकता है, जिसके बेस पे हम बोल रहे हैं कि हाँ ऐसा कुछ है साउंड ऑफ साइलेंस, उसको आपने एक्सपीरियंस किया और उसके बेस पे आपको ये लगने लग गया कि मेरे को पता है।
पकड़ पा रहे हैं।
You actually don't know what it is, where is it coming from. You just know one thing for sure कि यस इट्स देयर। इसके आगे आप कुछ नहीं कह सकते। जो भी कह रहे हो वो सब आपकी इमेजिनेशन है। तो एक्चुअल में यहां पर सोचने के लिए कुछ है ही नहीं, क्योंकि सोचने के लिए डेटा चाहिए। Do you have any data about the sound of silence? किस बुक में लिखा है उसके बारे में, या कहां गूगल में पढ़ोगे, या क्या एक्चुअल में आपके एक्सपीरियंस के बेस पे क्या डेटा है? जैसे कोई चॉकलेट है जो आपको बहुत पसंद है, उसके बारे में मैं कहूंगा लिखो जरा, एक बुक लिखो, तो आप लिख सकते हो। इसके बारे में आप क्या लिखोगे?
इतना कि ये बदलती नहीं है, ये वैसी की वैसी है
और कुछ?
और ये हमेशा है।
अभी आपने दो बातें बोली, एक कि ये बदलती नहीं है, एक कि ये हमेशा है। ये दो अलग-अलग बातें नहीं है, एक्चुअल में एक ही है, बिकॉज बदलाव का मतलब time, change is time, without change there is no time.
टाइम उसमें, हाँ।
तो you are talking about it from the standpoint of your body, not from the standpoint of sound of silence, क्योंकि वो तो हमेशा ही इन मोशन है। और ये जो आप कह रहे हो नहीं बदलती है, अगर वो नहीं बदलती है तो ये सब यूनिवर्स कहां से आया? अगर आप कह रहे हो लाइट नहीं बदलती है तो रेनबो कहां से आया? तो If you start questioning your own thoughts, whatever you are saying about the sound of silence, आपको समझ आ जाएगा सब बकवास है, कहीं से कुछ पढ़ लिया है उसके बेस पे कुछ बोल रहे हो। इसीलिए कहते हैं कि सच के बारे में एक्चुअल में कुछ भी नहीं कहा जा सकता है। जिसको ये लगता है कि मैं जानता हूं वो एक्चुअल में कुछ नहीं जानता है, और जो ये जानता है कि मैं इसके बारे में कुछ नहीं जानता हूं और ना मैं जान सकता हूं, yes it is there, but इससे ऊपर मैं और कुछ नहीं कह सकता हूं, वो एक्चुअल में जानता है। इसीलिए वेदों में भी एक पॉइंट पे जा करके इसको छोड़ दिया गया है, ओपन छोड़ दिया है। जो एक्चुअल में पास्ट में जो इंटेलिजेंट लोग हुए हैं उन्होंने कोई बिलीफ नहीं दिया है लोगों को पकड़ने के लिए। उन्होंने क्या कहा है, one who sees the highest heaven, one who experiences it, it भी नहीं बताया कि क्या, वहां पे ये वर्ड यूज नहीं हुआ है साउंड ऑफ साइलेंस, ये तो हम बोल रहे हैं।
हम्म।
वहां पे क्या कहा है, वन हु एक्सपीरियंसेस दैट या it from the highest heaven, he knows, और maybe even he does not know. Open छोड़ दिया है। अब thought पूरी तरह से डिसॉल्व हो गया है, बिकॉज नाउ अब बोलती बंद है ना। जो thought है वो ऑपरेट कर सकता है नोन में,
हम्म।
अननोन के रेल्म में कैसे thought ऑपरेट करेगा? अगर आपको ये गलतफहमी है कि आप सच के बारे में जानते हो तो आप कुछ बोल सकते हो। जब आपने सच को देख लिया है कि ना मैं कुछ जानती हूं ना मैं जान सकती हूं, यानी जो भी नॉलेज है about the truth, that are just like pointers towards the truth, that is not the truth. जैसे साइन बोर्ड की तरह है, बस इशारा है। अब जब उसको देख लिया तो अब उसके बारे में कुछ नहीं कहा जा सकता है। जैसे अभी आपने कहा कि वो नहीं बदलती है, तो ये हम इस स्टैंड पॉइंट से बोल रहे हैं जो बदलता है, जो बदलता है उसके कॉन्ट्रास्ट में कहा जा सकता है कि कुछ नहीं बदलता है। नहीं तो ये कहने की जरूरत क्या है कि वो नहीं बदलता है,
हम्म।
वो हमेशा है। ये कहने की जरूरत तब है जब कुछ ऐसा है जो हमेशा नहीं है। तो अगेन जिसके बारे में आप बात कर रहे हो, आपको लग रहा है आप साउंड ऑफ साइलेंस के बारे में बात कर रहे हो, बट आप अपनी इस बॉडी के बारे में ही बात कर रहे हो। इसी नॉलेज के बेस पे उसके बारे में आप बोल रहे हो। अगर एक बार को इससे रिलेटेड जो आपकी नॉलेज है, इस यूनिवर्स से रिलेटेड, इस बॉडी से रिलेटेड, उसको हटा दो, अब देखो साउंड ऑफ साइलेंस को, अब बोलो क्या बोलोगे?
जो भी बोलेंगे वो उसी नॉलेज के बेस पे ही बोलेंगे जो भी एक्वायर्ड है।
एग्जैक्टली जैसे absence of thought is equal to the knowledge of the prior presence of thought. There is no absence of thought for that matter. जहां एब्सेंस ऑफ thought होता है वहां गहरी नींद होती है। तो ऐसे ही इसके बारे में जो भी आपके थॉट्स हैं वो एक्चुअल में इसके बारे में नहीं है, क्योंकि इसके बारे में तो आप कुछ जानते ही नहीं हो।
अच्छा, ये कह रहे हैं कि ये है।
जो आप जानते हो उसके बारे में आप बोल रहे हो कि ये उस सबका ऑपोजिट है, जबकि ये सच नहीं है, क्योंकि जिसके बारे में आप जानते हो वो भी यही है।
हम्म। हम्म।
तो आप क्या गलती कर रहे हो?
फिर से सेग्रीगेट कर रहे हैं ना।
इन दो को अलग करके फिर आप कुछ बोल रहे हो। सिक्के को आपने बोला कि ये टेल है, ये हेड है। ऐसे ही हमारा माइंड ऑपरेट करता है। और जब तक ये बात गहराई से समझ नहीं आएगी, माइंड ऑपरेट करता रहेगा, माइंड इमेजिनेशंस क्रिएट करता रहेगा। क्यों? क्योंकि डीप विद इन आप क्या चाहते हो कि I know the truth, I am the knower of the truth. इसमें बड़ा मजा आता है सोचने में। You are not the knower of the truth, nobody can know the truth. Truth में ये भी है, ये यूनिवर्स भी है और वो भी है। अब क्या बोलोगे? आप कह रहे हो वो हमेशा रहती है। कहाँ रहती है? ये भी तो सब साउंड ऑफ साइलेंस का मैनिफेस्टेशन है, ये तो हमेशा नहीं रहती है फॉर्म।
हम्म।
और ये कहने की जरूरत क्या है कि वो हमेशा रहती है? ये हमेशा क्या है? टाइम। टाइम कहाँ है? साउंड ऑफ साइलेंस से जाकर के पूछो टाइम क्या होता है। ये टाइम का कॉन्सेप्ट आपके माइंड में है बेस्ड अपॉन जो भी आपने पढ़ा है इस यूनिवर्स के बारे में, उसके बेस पे आप टाइम को सुपर इम्पोज कर रहे हो रियलिटी के ऊपर।
हम्म। हम्म।
रियलिटी के अंदर एक्चुअल में ये concept of space and time है भी और नहीं भी। या ये कह लो कि ये जो कॉन्सेप्ट्स है ना space and time, this is also a part of reality. तो आप ना ये कह सकते हो कि वो बदलती है, ना आप ये कह सकते हो कि वो नहीं बदलती है। आप ना ये कह सकते हो कि वो हमेशा रहती है, ना आप ये कह सकते हो कि वो हमेशा नहीं रहती है। ये सिर्फ समझाने के लिए है उस इंसान को जो कि एंटेंगल्ड है सिर्फ उसी दुनिया में जहां पर सब कुछ बदलता है और जहां पर सब कुछ टेम्पररी है। उसको बोलने के लिए है कि हाँ ऐसा भी कुछ है जो नहीं बदलता है।
हम्म।
बट जब आप एक्चुअल में उसको देखते हो तब बोलने को कुछ भी नहीं रह जाता है। और एक्चुअल में इंटेलिजेंट वही है जो इस सच को देख ले कि मैं कितना कम जानता हूं, जो जानने की लिमिटेशन को देख ले। तो that is the end of thought and the beginning of freedom. अब उसकी लाइफ चॉइसलेस हो गई है, नहीं तो कहीं ना कहीं क्रेविंग बनी रह जाएगी कुछ पकड़ के रखने की। देखो दो चीजें हो गई ना, एक हो गया कि मैं कुछ जानता हूं सच के बारे में, तो कुछ पकड़ने की जरूरत है ना, बर्डन आ गया ना, पास्ट आ गया ना, नहीं अभी तो नहीं जानता लेकिन मैं जान सकता हूं, तो फ्यूचर आ गया।
हम्म।
तो अभी तो आप टाइम में कह दो ना।
और जब हम ये कहते हैं कि मैं वही हूँ,
ये सब कहने के लिए ठीक है ऊपर ऊपर लेवल से। जब हम कहते हैं मैं वही हूं तो हम ये कह रहे हैं कि I am consciousness, no doubt I am consciousness, but where is consciousness without the non conscious, so called non conscious. जैसे जो मैंने कई बार एग्जाम्पल दिया है लाइट और मून वाला, वो बिल्कुल परफेक्ट एग्जाम्पल है। इसीलिए अलग अलग रिलीजन्स में आप देखोगे ना तो मून की बहुत इंपॉर्टेंस है। सोचो सन की इंपॉर्टेंस से समझ आती है, मून की इतनी इंपॉर्टेंस क्यों है?
मून की खुद की लाइट नहीं है ना।
मतलब जब आपने समझा था मून लाइट का कॉन्सेप्ट कि एक तरफ से जब लाइट उस मून पे जिसकी खुद की लाइट नहीं है उस पे टकरा के दिखती है तो हम उसे मून लाइट बोलते हैं। तो लाइट यहाँ भी है जिसको हम मून लाइट बोल रहे हैं, और जिसको हम डार्कनेस बोल रहे हैं, जहाँ पे हम कह रहे हैं कि लाइट नहीं है या लाइट दिख नहीं रही है, वहाँ भी लाइट है। बिकॉज अगर वहाँ लाइट ना होती तो क्या रिफ्लेक्ट करके मून लाइट बन के हमें दिख रहा होता। तो वो यहाँ भी है, वो यहाँ भी है।
Moon is a symbol. Religions are all about symbols. एक तरह की एनकोडिंग करी गई है, किसी मैसेज को प्रिजर्व किया गया है, क्योंकि मैसेज को प्रिजर्व करने का सबसे अच्छा तरीका क्या होता है? सिंबल या कहानियां। टेक्स्ट तो लोग भूल जाते हैं, बातें भूल जाते हैं। अब ये मेरे sessions हैं, ये देखेंगे करेंगे, सब भूल भाल जाएंगे, और एक्चुअल में भूलने के लिए ही है। अगर समझ लिया है तो काम खत्म, अब आगे और कुछ नहीं है। सो मून क्या है? That is symbolic for matter and light is symbolic for consciousness. तो हम ये नहीं कह सकते कि मैं लाइट हूं या फिर मैं सिर्फ कॉन्शियसनेस हूं, क्योंकि लाइट के भी दो एस्पेक्ट्स आ गए ना, अगर आपने बारीकी से ऑब्जर्व किया। एक लाइट का एस्पेक्ट है डार्कनेस, एक हमारा ही एस्पेक्ट है गहरी नींद जहां पर कोई कॉन्शियसनेस नहीं है, एक हमारा ही एस्पेक्ट है, उसको आप सपना कहो या जागना कहो, दोनों ही ब्रेन में प्ले हो रहा है, कुछ इमेजेस प्ले हो रही है। तो ये दो हमारे ही एस्पेक्ट्स हो गए ना, एक है जागना, एक है सोना। अगर तो आप ये कह रहे हो कि जागना और सोना इन दोनों का जो अंडरलाइंग जो सब्सटेंस है वो मैं हूं, तब तो ठीक है। बट अगर आप ये इमेजिन कर रहे हो आई एम दी कॉन्शियसनेस जो सिर्फ जागते वक्त होती है या सिर्फ सपने के वक्त होती है, तब अभी आप प्रॉपरली नहीं समझ पा रहे हो। और अगर आप प्रॉपरली समझ गए हो तो आप ये भी समझ गए हो कि गहरी नींद को समझा नहीं जा सकता है। That is again in the realm of the unknown. तो आप कभी भी सच को पूरी तरह से नहीं जान सकते। क्यों? क्योंकि आप गहरी नींद को नहीं जान सकते। जानने के लिए thought तो होना चाहिए ना, या परसेप्शन होना चाहिए, सेंसेस ऑपरेट करें या तो, या फिर अंदर thought ऑपरेट करें, उसके थ्रू आप देखोगे ना कि क्या हो रहा है। तो सच का आधा एस्पेक्ट हो गया सोना यानी डार्कनेस, आधा हो गया लाइट। इनफैक्ट लाइट एक बहुत छोटे फ्रेगमेंट में है इस यूनिवर्स के, बाकी सब जगह क्या है? डार्कनेस। ऐसे ही जो मेरा एग्जिस्टेंस है, आपका एग्जिस्टेंस है, हमारा एग्जिस्टेंस है, वो सब अननोन के रेल्म में है। We don't know it. Do we know कि गहरी नींद में क्या होता है? तो अगर हमारे अंदर इतनी हम्बलनेस होती है कि हम देख सके कि नॉलेज की लिमिटेशन क्या है, नॉट योर नॉलेज और माय नॉलेज, बट नॉलेज की लिमिटेशन क्या है, इंफॉर्मेशन की लिमिटेशन क्या है, thought की लिमिटेशन क्या है, then we can transcend thought.
There is no other way. लोग कैसे ट्रांसलेट करने की कोशिश करते हैं thought को? thought को देखा रिगार्डिंग द फॉर्म और ये वो, फिर कहा अरे इसमें तो कुछ नहीं है, let me think about the formless. अब मुझे एक्सपीरियंस हो गया है साउंड ऑफ साइलेंस का, इसमें कुछ sessions में देखा, उसके बाद में मेरे को एक्सपीरियंस हो गया है, तो let me think about the sound of silence, let me contemplate on it. वो भी एंटेंगल्ड है। तो जब आप अपनी इंटेलिजेंस से इंटेलिजेंस की लिमिटेशन को देख लेते हो तो आप एक्चुअल में साइलेंट हो जाते हो। यही बात यहां पर कही जा रही है। क्या कहा गया है?
The more you talk and think about it, the further you wander from the truth.
The more you talk and think about it, ये दो अलग-अलग चीजें नहीं है, एक ही होती है। टॉकिंग इज thinking, अंदर जो हम बोलते हैं वही सोचना होता है, बाहर जो बोलते हैं उसको टॉकिंग कह सकते हैं।
Hmm. Hmm.
तो जितना भी हम बोलते हैं अपने अंदर ही अंदर, उतना ही हम जो सच है उससे और दूर हो जाते हैं।
Hmm.
यानी बोलने की वजह से क्या होता है, अंदर एक पैटर्न बन जाता है, एक रेपिटेशन होने लग जाती है बोलने की, और हमें गलतफहमी हो जाती है कि हम कुछ जानते हैं।
Hmm.
बोलना मतलब सोचना, ज़्यादा सोचने की वजह से क्या लगने लग जाता है कि मैं बहुत इंटेलिजेंट हूँ और मैं जानता हूँ, और जो हम नहीं भी जानते उसके बारे में भी ऐसा लगने लग जाता है कि मैं जानता हूँ, क्योंकि कुछ भी आप जानते हो या नहीं जानते हो उसको रिपीट करते रहो तो कुछ टाइम बाद आपको लगने लग जाएगा कि मैं जानती हूँ, मुझे पता है।
Hmm.
But the moment you start looking at the truth as it is silently without saying anything, not because you can't say, because there is nothing to say. You can say but there is nothing to say. वो अपने अपनी इंटेलिजेंस से देख लिया कि उस लेवल पे कुछ भी नहीं है बोलने को, कुछ भी नहीं है समझने को, तो it is beyond thought, it is beyond understanding, it is a fact. But ये चीज कोई भी साइंटिस्ट एक्सेप्ट नहीं कर सकता, तो वो ट्राई करता ही रहेगा। जब तक ट्राई करता रहेगा तब तक सफरिंग है, मतलब अंदर रिलैक्सेशन नहीं है ना। जब तक आप सोने की कोशिश करते रहोगे तब तक नींद नहीं है। ऐसे ही जब तक कोई इंसान ट्राई करता रहेगा कि मैं जान जाऊं किसी तरह से साउंड ऑफ साइलेंस क्या है, तब तक सफरिंग है।
Hmm.
मैं बोलता हूं कि अपने आप से क्वेश्चन पूछो, who am I, discover yourself, but अगर आपने एक्चुअल में खुद को जान लिया है ना, तो आपने ये भी जान लिया है कि मैं हूं, ये तो प्रूफ मिल गया आपको कि मैं हूं, लेकिन मैं खुद के बारे में कुछ भी नहीं जानता हूं।
Question. Hmm.
That is also fact. तो जाकर के जो thought है और जो एफर्ट है वो पूरी तरह से डिसॉल्व हो जाता है, नहीं तो thought और एफर्ट बचा रह जाता है। इसके आगे कैसे जाओगे, जाके दिखाओ। Can you go beyond the sound of silence?
But उसको जो हमने आज तक जितनी भी हमने अंडरस्टैंडिंग करी है, जितनी भी लिमिटेड हो वो, चाहे ये भी तो हम जो कर रहे हैं अभी, इस पे भी बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क लग गया अब एट प्रेजेंट जो हम बात कर रहे हैं ना।
नहीं लगा। देखो ध्यान से समझो, ये कहाँ तक के लिए है। इसका जो रोल है ना, वो सिर्फ वहाँ तक के लिए है जो अभी सिर्फ और सिर्फ एक बहुत ही छोटे से फ्रेगमेंट में जी रहा है, कुएँ में।
हम्म।
तो उसको हम क्या कह रहे हैं कि भाई कुएँ में रहने वाले मेंढक, एक नदी नाम की भी चीज़ है, एक समुद्र नाम की भी चीज़ है, लेकिन जो एक्चुअल में समुद्र में पहुँच गया है और उसने एक्चुअल में समुद्र को देख लिया है, तो उसको यह भी समझ आ गया कि कुएँ को तो मैं फिर भी जान सकता हूँ, समुद्र को मैं नहीं जान सकता हूँ, इट इज इन्फिनिट।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो उसकी बोलती बंद हो जाती है। बिल्कुल ऐसे जैसे कुएँ के मेंढक को ले जा करके समुद्र में छोड़ दो और जितनी मर्जी बातें करो उससे समुद्र के बारे में, बट जब वो जा करके एक्चुअल में समुद्र को देखेगा तो वो कुछ नहीं बोल सकता है, उसकी बोलती बंद हो जाएगी। उससे पूछो कितना बड़ा है समुद्र, अगर समझदार होगा तो वो क्या कहेगा, पता नहीं। और पता नहीं क्या है, it is the dissolution of thought, it is the beginning of freedom. एक पता नहीं है जो बिना जाने है समुद्र को। एक कुएँ का मेंढक है जो वहीं पे बैठा है, उससे बातें करो समुद्र के बारे में तो वो अपनी इमेजिनेशंस बनाएगा, अच्छा इतना बड़ा होता है, ये होता है, वो होता है, वो होता है, वो होता है, बट उसने कभी एक्सपीरियंस नहीं किया है, तो उसके अंदर डर है कि इस कुएँ के बाहर क्या है, उसके अंदर डिजायर है कि कुएँ के बाहर भी देखूँ क्या है। बट एक बार वो समुद्र में पहुँच गया और उसने एक्सपीरियंस कर लिया कि ये समुद्र होता है, खत्म, ना कोई डिजायर है ना फियर है। वहाँ पर जाकर के उसके सारे कॉन्सेप्ट्स मिट जाते हैं और सब कुछ टूट जाता है, सब कुछ मिट जाता है। तो ये जो अभी session हो रहा है, इसका बस इतना सही ऑब्जेक्टिव है कि जो इंसान अंदर से परेशान है, सफ़र कर रहा है, क्यों? क्योंकि उसको thought के अलावा पता ही नहीं है कि और कहाँ जीते हैं, कैसे जीते हैं। thought क्या है, बिल्कुल उस कुएँ के जैसा है, वहाँ पर अनलिमिटेड कॉन्फ्लिक्ट है क्योंकि लिमिटेड स्पेस है और अनलिमिटेड लोग हैं, तो सब एक दूसरे से कुछ छीनने की कोशिश कर रहे हैं उसी छोटे से कुएँ में। समुद्र में जब कोई पहुँच जाता है तो वहाँ पर वो किसी से ना तो कंपेयर करता है अपने आप को, ना कुछ छीनता है, ना किसी का कुछ करता है। वहाँ पे जाकर के पानी के पीछे क्या लड़ाई होगी? कुएँ में लड़ाई हो सकती है क्योंकि वहाँ पे लिमिटेड पानी है, लिमिटेड जगह है। समुद्र में अनलिमिटेड स्पेस है, अनलिमिटेड वाटर है, तो वहाँ पे पकड़ना और छोड़ना सब छूट जाता है। सो, अगर कोई ये देख पा रहा है कि मैं कितनी बुरी तरीके से बंधा हुआ हूँ अपने अंदर की दुनिया में और बाहर की दुनिया में, और वो वहाँ से बाहर निकलना चाहता है, वो मतलब क्या, उसका thought, वो खुद तो बाहर है ही, यानी जो वो फंडामेंटली है वो तो बाहर ही है, वो तो कभी बंधा ही नहीं है, कॉन्शियसनेस नहीं बंधी है, बट उसका thought तो बंधा है ना। तो ये क्या है, ये जो अभी हम कर रहे हैं अगेन thought, तो इस thought से सिर्फ उस thought को काउंटर किया जा रहा है, बस खत्म। It's like an antidote for that thought.
जैसे एक बीमारी है, उसकी दवाई है, बस खत्म। हेल्थ की कोई दवाई नहीं होती है। तो ये हेल्थ की दवाई नहीं है। लोगों ने क्या किया, जो बीमार हैं उनको हेल्थ के बारे में कहानियाँ सुना दी और इसको इतना वो कर दिया कि लोगों के माइंड में इमेजिनेशंस बन गई, बेच दिया, सच को बेच दिया कि देखो ऐसा एक्सपीरियंस होता है, ये होता है, वो होता है, इतना अच्छा आपको फील होगा, ये होगा, वो होगा, आनंद है, परम आनंद है, ये है, वो है। लोगों के माइंड में ऐसी एक इमेजिनेशन बन गई सच की कि पता नहीं कितना मजा आने वाला है, जबकि ऐसा कुछ नहीं है। तो एक्चुअल में जो सच है वहाँ पर ना खुशी है ना गम है। इसीलिए बुद्ध ने एक बड़ी अच्छी बात कही थी। उनसे पूछा किसी ने कि भाई वहाँ पे क्या होता है जिस स्टेट की आप बात करते हो या जो भी आप कहते हो। उन्होंने कहा that is the end of suffering. ये नहीं कहा that is a blissful state, मतलब उसको पॉजिटिव नहीं किया, बस नेगेटिविटी को नेगेट कर दिया।
कर दिया।
The end of suffering is enlightenment, not happiness और ब्लिस और ये और वो whatever. The end of thought is sleep.
हम्म।
जिस वक्त आप सो रहे होते हो क्या खुश होते हो, हँसते रहते हो? ऐसा तो कुछ भी नहीं है। सो, ऐसे इसको समझना है। तो इसका रोल क्या है? अभी ये जो काम हो रहा है कि जो इंसान इतना इंटेलिजेंट है कि वो देख पा रहा है कि वो कितने बुरे तरीके से फंसा हुआ है अपने thought के लेवल पे, तो इसके थ्रू, इस कॉन्वर्सेशन के थ्रू, इन बातों के थ्रू अगर वो इसको अच्छे से समझे तो हो सकता है कि वो वहाँ से फ्री हो जाए at the level of understanding, जिसकी वजह से क्या होगा कि जो अंडरस्टैंडिंग के लेवल पे जो डिजायर है और फियर है वो डिसॉल्व हो जाएगा, बट जो उसका बेसिक नेचर है, जैसा है जो है, वो वैसा का वैसा ही रहेगा। मेल मेल ही रहेगा, फीमेल फीमेल ही रहेगी। कोई अगर शुरू से जॉब करता है तो जॉब ही करेगा, इसके बाद भी कोई बिजनेस करता है तो बिजनेस ही करेगा, वो उसका बेसिक नेचर हो गया, वो नहीं बदलता है।
वहाँ खुशी, वहाँ पे खुशी सफरिंग दोनों रहेंगी।
जो भी वो करेगा या करेगी उसका अपना पॉजिटिव नेगेटिव आउटकम भी होगा, डिपेंडिंग अपॉन कि वो क्या कर रहे हैं क्या नहीं, वो सब एज इट इज रहेगा। रिलेशनशिप सब एज इट इज रहेंगी। किसी से जुड़ना है तो जुड़ेगा, अलग होना है तो अलग हो जाएगा, सब कुछ सेम रहेगा, वहाँ पे कोई शिफ्ट नहीं आएगा। शिफ्ट कहाँ आएगा? जिस तरह से वो खुद के बारे में सोचता था, समझता था, वो पूरी तरह से चेंज हो जाएगा, मतलब वो पूरी तरह से ही बदल जाएगा। आप ये कह लो फंडामेंटली डीप विद इन वो पूरी तरह से बदल जाएगा इंसान। ऊपर ऊपर लेवल पे, सरफेस लेवल पे सब कुछ सेम रहेगा। सरफेस लेवल पे आंधी तूफान होगा, ये होगा, वो होगा, सब कुछ होगा, बट डीप विद इन कुछ भी नहीं।
इसको आप ये भी कह सकते हो कि अंडरस्टैंडिंग पूरी तरह से स्टेबल हो जाएगी, और वो तभी पूरी तरह से स्टेबल हो सकती है जब अंडरस्टैंडिंग ही मिट जाए। जब अंडरस्टैंडिंग से अंडरस्टैंडिंग की लिमिटेशन देख ली, अंडरस्टैंडिंग ही डिसॉल्व हो गई, वो अंडरस्टैंडिंग के ही परे निकल गया, इंटेलेक्ट के परे निकल गया, thought के परे निकल गया, सब कुछ ट्रांसेंड हो गया। thought को ट्रांसेंड करने का मतलब ये नहीं कि thought को रोक देना है, thought को मार देना, नहीं। thought को ट्रांसेंड करने का मतलब बस इतना सा है कि मैं सिर्फ thought नहीं हूं, thought भी मैं हूं, thought भी मुझ में है, बट मैं सिर्फ thought नहीं हूं। हाँ, मैं सिर्फ ये बॉडी नहीं हूं, ये बॉडी भी मुझ में है, बट मैं सिर्फ ये बॉडी नहीं हूं। I hope that sums up the entire conversation जो भी आज हमने डिस्कशन किया इसके बारे में। बाकी का जो है वो नेक्स्ट session में हम कवर अप करेंगे।